प्रबीर और आप देख रहे हैं टेकन टेकनिक्स आज के इस वीडियो में आपके लिए कुछ स्पेशल प्रोड़क्ट हम लेके आए हैं जैसे कि मैंने आपको कहा था हम LD18B from Pope Professional उस सबुफर का रिव्यू और टेस्टिंग करने वाले हैं तो आज के इस वीडियो में हम इसका उनबॉक्सिंग रिव्यू और टेस्टिंग भी करने वाले हैं यह सबुफर 1200W का है और यह काफी अच्छा रेस्पॉंस देता है और यह सबुफर काफी रिलाइबल भी है क्वालिडी इसका बहुत अच्छा है और यह प्रोप्रफिस्नल के तरफ से काफी पॉपलर मॉडल है और इस प्रोड़क्ट का और भी दो मॉडल है जैसे यह LD18B है LD18B V2 LD18B V3 यह दो मॉडल है जो BNC के स्पीकर के साथ आते हैं V2 जो है वो 1200W का है और V3 जो है वो 1500W का है तो उस प्रोड़क्ट का भी बहुत चल्दी आपको वीडियो देखने में मिलेगा और प्रोड़क्ट का जैसे ML218B V3 जो BNC के स्पीकर के साथ आता है 1500 और 1500W का इसका वीडियो आपको बहुत चल्दी इस चैनल पे देखने को मिलेगा तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिलकुल सब्सक्राइब कर लीजिए क्यूंकि आपको इस तरह के बहुत सारे प्रोड़क्ट की वीडियो देखने को मिलेंग प्रोड़क्ट के जितने भी प्रोड़क्ट होते हैं उनके पैकिंग बहुत ही अच्छी होती है ताकि ट्रांस्पोर्ट की दोरान इनके प्रोड़क्ट को कोई भी डैमेजिस ना पहुँचे इस तरह की पैकिंग की वज़ेशे इनकी प्रोड़क्ट बहुत ज़्यादा सेफ होते हैं ट्रांस्पोर्ट में और यहां पर हमें देखने को मिलता है एक स्टिकर इस स्टिकर में इस सबवफर का स्पेसिपिकेशन लिखा हुआ है आप अगर चाहिए तो इसको यहां पर लगा सकते हैं तो फाइनली हमने इसको बाहर निकाल लिया है तो चलिए हम इसके बारे में डीटेल में जानते हैं तो यह है पोप्रविस्नल का LD18B यह 1200W का RMS में है इसके बिल्ड क्वालिडी काफी अच्छी है पोप्रविस्नल का जितने भी प्रोडक्स होते हैं उनकी बिल्ड क्वालिडी काफी अच्छी होती है जिससे एक ब्रांड यूज़ करने का फिलिंग आता है इसके हर तरफ से बिल्ड क्वालिडी बहुत ही अच्छी है इसमें आपको स्पीकर उपर की तरफ से लगता है जो इस चेंबर के अंदर लगेगा इसमें स्पीकर का बैक साइट का एरपास नहीं मिलता इसलिए इसको प्ले करने के टाइम में थोड़ा सा वाइब्रेशन्स वगेरा जादा आते हैं इनकी हर प्रोड़क्ट में साइट में पोप लिखा हुआ मिलता है यह उनका ट्रेडमार्क लेटर है जो इनके हर प्रोड़क्ट में लगपक आपको देखने को मिलेगा इनकी पेंट जॉब बहुत ही अच्छी होती है यह साउंट प्लेक्स पेंट का यूज़ करते हैं और यह देखने में काफी अच्छा लगता है इसके उपर आप स्टांड का यूज़ करके टॉफ या फिल लाइनरे इंस्टॉल भी कर सकते हैं अल ओवर इसके बिल्ड क्वालिडी काफी अच्छी है इसके बैक सेट में हमें देखने को मिलता है पोप की ब्रांडिंग और स्पीक ओन कनेक्टर इन्पूट भी देखने को मिलता है इसके ग्रिल के नीचे पहले हमें देखने को मिलता है पोप का एक लोगो और इसकी जो की quality है काफी अच्छी है हर तरफ से पोप का जो product है उसको अच्छा बनाने की प्रयास रेती है पोप की तरफ से और उनकी product बहुत ही अच्छे build quality में बनते हैं और इस cabinet में आपको उपर की तरफ से speaker लगाना होता है और यहां पे भी पोप का बनेंडिंग देखने को मिलता है इस डोर को खोलने के बाद आप यहां से speaker को देख सकते हैं और इसके अंदर एक 1200 वाट का speaker लगाया गया है जो 4 इंच voice call में है और speaker की quality काफी अच्छी है इस cabinet में speaker का back side का air pass नहीं है तो यह अच्छा punch के साथ थोड़ा सा vibration वगरा भी दे देता है कुछ लोग इसको अर्थकोद भी बोलते हैं और side में हमें देखने को मिलता है वोप की branding जो इनके हर cabinet में इस तरह का branding देखने को मिलता है इसकी pen जो है वो काफी premium है और यहां पर इसका handle है जिसकी quality बहुत ही अच्छी है और यह थोड़ा सा बड़ा handle दिया गया है क्योंकि यह वाला subwoofer जो है वो लगफग 80 kg तक है तो इसको उठाने के लिए चार handle का यूज़ किया गया है और handles की grip भी बहुत अच्छी है और back side में हमें देखने को मिलता है पोप लिखा हुआ LD18B इसका model नंबर है और इसमें एक 18-inch का subwoofer speaker यूज़ किया गया है और यहां पर इसका frequency range लिखा हुआ है जो है 27 हच से लेके 294 हच तक और इसका continuous power 1200 Watt है प्रोग्राम पावर 2400 Watt है और इसका पिक पावर 4800 Watt है इसका impedance 8 Ohms है और speak on की वेरिंग आपको 2 plus 2 minus में करना होगा और यहां पर देखने को मिलता है इसका barcode, serial number, designed in Germany और for professional acoustic limited यहां पर लिखा हुआ और यहां पर है इसका speak on connector एक input के लिए एक through के लिए जो new trick का use किया गया है तो इस subwoofer की testing के लिए हमने साथ में एक TH625 टॉप भी लिया हुआ है जिसका review हमने किया हुआ है आप अगर चाहिए तो channel में एक बार देख सकते हैं MSC 8202 के एक channel पे हमने use किया है LD18B और 7202 के एक channel में हमने use किया हुआ है TH625 तो इसको दोनों को play करके देख लेते हैं हुआ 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 है हुआ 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 ह कर दो कर दो कर दो कर सकता कर सकता कर दो कर दो तो दोस्तो यह है प्रोप प्रफेस्टनल का LD18B यह 1200 वाट का सबूफर है जो हॉन लोड़ेट कैबिनेट में है आप इसको चाहें तो लाइव साउंड या फिर डीजे दोनों में भी आप इसको यूज कर सकते हैं और इसका रेस्पॉंस बहुत ही अच्छा आपको सुनने में बिलेगा आप इसको 8202 में दोपीस या फिर 8200 में चारपीस आप चला सकते हैं और प्रफेस्टनल का जितने भी फ्रोडोक्स होते हैं उनकी पैकिंग बहुत ही अच्छी रहती है यह अपने हर फ्रोडोक के ऊपर बहुत ज्यादा एफट देते हैं ताके वह और भी को मिलने वाल है तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए और नोडिपिकेसन बेल को भी ऑन करतीजिए ताके हमारे कोई एक वी कर दो बीजिए